प्यारे बच्चों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, लर्निंग आउटकम पे आधारित लर्निंग गेपसामग्री के अंतर्गत कक्षा_7वी की हम गणित विषय पे कार्य करते हैं। पहली बार अगर वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। बच्चों, आज हम वर्कशीट नंबर पाँच से कार्य करेंगे। इसके पूर्व में भी हमने वर्कशीट नंबर चार तक कार्य कर चुके हैं। बड़ी संख्याओं का गुणा गुणा कीजिए तो दो हज़ार तीन सौ पच्चीस में एक सौ पच्चीस का गुणा करेंगे तो आप देख सकते हैं उनतीस हज़ार छः सौ पच्चीस इसका उत्तर आ गया। फिर है गुणा कीजिए छः सौ पच्चीस में एक सौ पच्चीस का, तो ये हो जाएगा अठहत्तर हज़ार एक सौ पच्चीस। फिर सात सौ पैंसठ गुणे तीन सौ छियालीस करेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा छियालीस दो लाख चौंसठ हज़ार छः सौ नब्बे आ जाएगा इसका उत्तर। फिर बयालीस सौ ग्यारह गुणे चार सौ बत्तीस करेंगे तो इसका आ जाएगा अठारह लाख उन्नीस हज़ार एक सौ बावन। अब हम देखते हैं अगली वर्कशीट नंबर छः, जोड़ घटाना एवं गुणा की समझ के लिए। तो दी गई संख्याओं को जोड़िए। आप देख सकते हैं तिरपन हज़ार नौ सौ छियालीस में बारह हज़ार पचास को जोड़ना है तो ये हो जाएगा पैंसठ हज़ार नौ सौ छियानवे। इसी प्रकार तीन हज़ार आठ सौ बहत्तर, एक हज़ार पाँच सौ अठारह और दो हज़ार चार सौ तीन को जोड़ेंगे तो सात हज़ार सात सौ तिरानवे इसका आंसर हो जाएगा। फिर है हल कीजिए नौ हज़ार सॉरी तिरानवे हज़ार दो सौ पच्चीस में से चार हज़ार छः सौ अट्ठा इक्यासी को घटाना है तो इसका उत्तर आ जाएगा। थोड़ा मिस्टेक हो गया है इस सवाल में, आप इसे ठीक कर लीजिए। आप देख सकते हैं। फिर सत्तासी आठ लाख पचहत्तर हज़ार छः सौ पचहत्तर में से तीन लाख तिरसठ हज़ार चार सौ सत्तावन को घटाना है तो ये आ जाएगा पाँच लाख बारह हज़ार दो सौ अठारह। वर्कशीट नंबर सात पे चलते हैं, दैनिक जीवन से संबंधित गुणा की ओर। इसके पूर्व में हमने जोड़ने के घटाने के सवालों का अध्ययन कर चुके हैं। अब हम गुणा के सवालों पर जाते हैं। जनवरी माह में इकतीस दिन होते हैं और मशीन एक दिन में दो सौ, सॉरी, दो हज़ार आठ सौ पच्चीस पेंच बनाती है। तो जनवरी दो हज़ार इक्कीस में मशीन दो हज़ार आठ सौ इक्कीस गुणित इकतीस, मतलब इकतीस का महीना होता है, इकतीस दिन का, तो इसका गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा सत्तासी हज़ार पाँच सौ पचहत्तर। अगला प्रश्न है, एक पानी की टंकी में चार हज़ार छः सौ पैंतालीस लीटर पानी आता है, ऐसी ही सत्रह टंकियों में कुल कितने लीटर पानी आएगा? तो चार हज़ार छः सौ पचहत्तर गुणी सत्रह कर देंगे तो इसका उत्तर हो जाएगा अठहत्तर हज़ार, सॉरी, सात हज़ार, ये अठहत्तर हज़ार नौ सौ पैंसठ लीटर पानी आएगा। एक कूलर का मूल्य छः हज़ार दो सौ पचास है तो तीन सौ पच्चीस कूलर का मूल्य क्या होगा? तो छः दो छः हज़ार दो सौ पचास में तीन सौ पच्चीस का गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा बीस लाख इकतालीस हज़ार दो सौ पचास। अब हम चलते हैं वर्कशीट नंबर आठ दी गई है, बड़ी संख्याओं का भाग। तो इस विधि से आप भाग दे दीजिए, आपका उत्तर बिल्कुल सही आएगा। जैसे एक भाग हमने यहाँ पे दिया है पाँच हज़ार दो सौ चालीस में बीस का भाग दिया है तो इसका जो भागफल आया है दो सौ बासठ आ गया। इसी प्रकार यहाँ पे इसका भागफल उनतीस आ गया। अब हम देखते हैं वर्कशीट नंबर नौ, दैनिक जीवन से संबंधित भाग। और भी भाग के सवाल हैं। पहला अभ्यास के अंतर्गत प्रश्न देखते हैं। सूरज बाईस हज़ार चार सौ छप्पन अपने चार बेटे में बराबर रुपए बांटना चाहता है, बताइए हर बेटे को कितने रुपए मिलेंगे? तो इसका हम बाईस हज़ार चार सौ छप्पन में चार का भाग दे देंगे तो ये हो जाएगा पाँच हज़ार छः सौ चौदह रुपये प्रत्येक बेटे को मिलेंगे। यदि पचास ग्राम शक्कर में एक किलो एक गिलास शरबत बना बनता है तो चार किलोग्राम शक्कर में कितने गिलास शरबत बनेगा? तो एक हज़ार भागित पचास हम कर देंगे, एक किलोग्राम शक्कर अर्थात एक हज़ार, तो ये आ जाएगा बीस, बीस गिलास शरबत बनेगा। आशा है समस्त प्रश्नों के उत्तर आपने लिख लिए होंगे। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेरा नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।